Hello everyone, a very good evening and welcome to Agriculture Adda247. I am Pratibha Sharma और आज हम करने वाले हैं कीट विज्ञान यानी एंटोमोलॉजी के कुछ अमेजिंग से क्वेश्चंस और उनकी रिवीजन। ठीक है, जो मेरा रेगुलर बच्चा है वो आज सारे के सारे जितने भी पत्थर कहाँ से आया यहाँ पे, पता है मैं नंगे पाँव पैरों और यहाँ पे पत्थर है किसी ने फेंका हुआ, कहीं ये किसी की साजिश तो नहीं। चलो, तो इसके साथ ही ये आपके लिए इन्फॉर्मेशन है, बार बार बता रही हूँ, अभी बहुत सही मौका है किसी भी बैच में एनरोल करने के लिए, क्योंकि आपको 80% ऑफ और Agriculture MahaPack पे डबल वैलिडिटी यानी दो साल के लिए महापैक मिल रहा है। इस कोड को यूज करने से किसी भी बैच में आपको 80% डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इस कोड को लिख लीजिए, वाई सेवन, सेवन के बाद एट, वन और ए। ठीक है, चलिए सो स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास को। आज का क्लास एक रिवीजन क्लास होने वाला है क्योंकि आज मैं बहुत ज़्यादा बिजी थी तो मैंने नए क्वेश्चंस नहीं बनाए हैं, लेकिन अगर तुमने पुराने क्वेश्चंस में कोई गलती की फिर मैं समझ जाऊंगी। ठीक है, तो चलिए जल्दी से चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो भी नया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा और हमारी फैमिली का हिस्सा बनेगा, ठीक है, ताकि डेली ऐसी अच्छी अच्छी क्लासेस आपको मिलती रहें। साथ ही साथ आपकी एक भले की बात बता रही हूँ, adda247 की मोबाइल एप्लीकेशन, सारे करंट अफेयर्स, कोई भी नया जॉब है उसका अलर्ट, डेली क्विजेज, वो भी सब्जेक्ट वाइज क्विजेज, ये सारे फीचर्स फ्री में आपको मिलते हैं इस एप्लीकेशन पे। और साथ ही साथ Y seven eight one A से आपको 80% डिस्काउंट मिलेगा। अगर आप कॉइन्स भी यूज करते हैं एप्लीकेशन इंस्टॉल करके आपको कॉइन्स मिलते हैं तो आपको 81% तक का डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, सो दैट्स इट। आवाज़ धीरे क्यों आ रही है? बाकी सब तो ठीक है। हाँ, सबको आवाज़ धीरे आ रही है। अपना आ, जो फ़ोन का वॉल्यूम है वो तेज़ कर लीजिए, तेज़, नीलकमल, हम्म, बढ़ा लीजिए वॉल्यूम। एक गाना सुने, वॉल्यूम कम कर, तो मैं कर रही हूँ, कह रही हूँ वॉल्यूम ज़्यादा कर। तो ऐसे स्टूपिड से जोक्स मैं बीच बीच में कभी कभी मारती रहती हूँ जब मैं ओवर एक्साइटेड होती हूँ, तो प्लीज़ इसे मेरी ओवर एक्टिंग ना समझे। This is me, I am this, I am like this. ठीक है, चलो चलिए, हाँ हो गया वेदांत, हो गया। तो सबसे पहले कीट विज्ञान क्या होता है, entomology. Entomology is the study of insect. कीटों के अध्ययन जो हम करते हैं उसे एंटोमोलॉजी कहते हैं। ये एक ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है जिसमें एंटोमो या एंटोमोन का मतलब होता है इंसेक्ट, लोगस का मतलब होता है study. So study of insect is known as entomology. अगर मैं इंसेक्ट की बात करती हूँ तो वो एक लेटिन लैंग्वेज से डिराइव हुआ है और वो लेटिन लैंग्वेज का वर्ड है इंसेक्टम, और इस इंसेक्टम का मतलब होता है टू कट इनटू, जो मैं 100 करोड़ बार बता चुकी हूँ। तो हम आगे चलते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, which of the following is the largest class of phylum Arthropoda?
बताइए। अच्छा, बहुत बेसिक लेवल से हम चलेंगे क्योंकि रिवीजन क्लास है, हम पचास क्वेश्चन आज करने वाले हैं, ठीक है? तो जल्दी जल्दी से बता दो। क्या ही करूं मैं, आदत डालनी पड़ेगी इस प्रीफेस की मुझे। चलिए बताइए। हाँ जी, सबसे बड़ा वाला जो लार्जेस्ट क्लास है वो कौन सा है? बिल्कुल सबसे बड़ा क्लास है हेक्सापोडा, यानी इंसेक्टा क्लास सबसे लार्जेस्ट क्लास है फाइलम आर्थ्रोपोडा की, जिसे हेक्सापोडा भी कहा जाता है। जल्दी जल्दी अगला सवाल, एंटोमोलॉजी शब्द की उत्पत्ति, क्या चल रहा है यार, बकवास हो गया है ये। आपको मैं बता चुकी हूँ कि एंटोमोलॉजी ग्रीक लैंग्वेज से आया, तो उसको छोड़ो। ये बताओ इंसेक्ट शब्द का अर्थ क्या है? What is the meaning of this word insect? Pathogen, cut into, damage into या फाइटॉन? चलो बता रही हूं मैं इंग्लिश में, बहुत इजी है, इसका क्या इंग्लिश हिंदी करना है, जल्दी से आंसर बताओ। इंसेक्ट वर्ड का मतलब क्या है? What is the meaning of word insect? Cut into, ठीक है, क्या मतलब होता है कट इनटू, काटा जा सके जिसे। ओके, कीट विज्ञान के जनक कौन है? Who is the father of entomology? Options है विलियम किर्बी, वीवी गीगल्सवर्थ, अगेस्टिनो बासी या Bartlett. Who is the father of entomology? बताइए, who is the father of entomology? इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं कि इंसेक्ट के जो फिजियोलॉजी है, फिजियोलॉजी, उसके फादर हैं गीगल्सवर्थ। इंसेक्ट का जो इंसेक्ट पैथोलॉजी, ठीक है, इंसेक्ट पैथोलॉजी जो है उनके फादर है अगेस्टिनो बासी, और जो बार्लेट है उन्होंने आईपीएम यानी इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, एकाकृत एकाग्रित कीट नियंत्रण, वो किसने दिया था? बार्लेट ने दिया था। ओके, यस, और विलियम किर्बी जो है वो फादर ऑफ Genetics हैं। चलिए आगे, A is the right answer. Next, कीट पतंगों के अध्ययन को क्या कहते हैं? Study of insect is known as toxicology, entomophagy, entomology और पैथोलॉजी। देखो एंटोमोफैगी होता है ऐसे ऑर्गेनिज्म जो आपके इंसेक्ट्स को खाते हैं, है ना। कुछ वायरसेस होते हैं जो इंसेक्ट को खा लेते हैं, ठीक है, कुछ फंगस होती है जो इंसेक्ट को खा लेती है। तो एंटोमो मतलब इंसेक्ट, फैगी मतलब खाना, टू ईट, ठीक है, तो आ, इसे कहते हैं एंटोमोफैगी। टॉक्सिकोलॉजी क्या होता है? बेसिकली जो केमिकल कंट्रोल होता है इंसेक्ट का, जहां पर आप देखते हो कि स्टमक पॉइजन कैसा है, कॉन्टेक्ट पॉइजन कैसा है, वो सब आप इंसेक्ट की टॉक्सिकोलॉजी में पढ़ते हो। And very easy it is कि एंटोमोलॉजी कीट विज्ञान होता है, स्टडी ऑफ इंसेक्ट। अगला, Which of the following statement is not correct, इनमें से कौन सा सही नहीं है। अब ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये बहुत सारे बच्चे गलत करते हैं और इन स्टेटमेंट्स को जो है अच्छे से पढ़ो तुम और मुझे बताओ। हम्म, सभी पेस्ट पैथोजन है, ऑल पेस्ट आर पैथोजन, सभी पैथोजन पेस्ट है, all pathogens are pest. Some parasites are useful for the plants, है ना, कुछ पैरासाइट जैसे पैरासिटॉइड है या प्रीडेटर है वो पौधों के लिए जो है फायदेमंद होते हैं। वेरी गुड, सही है ये तो। <coughs> कुछ फूल वाले पौधे कृषि कीट होते हैं, वेरी गुड। तो इसमें से करेक्ट कौन सा नहीं है? अभी भी तुम्हारे आंसर्स में वेरिएशन आ रही है, मैं देख रही हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा ए। ए गलत है कि सभी पैथोजन ही पेस्ट है, ऐसा नहीं, आ, नहीं आ, मतलब सभी पेस्ट पैथोजन है ऐसा नहीं है, सभी पेस्ट पैथोजन नहीं है, कुछ पेस्ट पैथोजन है, कुछ पेस्ट वीड्स हैं, कुछ पेस्ट इंसेक्ट हैं, तो सभी पेस्ट पैथोजन नहीं है, ये गलत है पहला वाला। Okay, which of the following is colourless, निम्नलिखित में से कौन सा जो है जिसका कोई रंग नहीं होता है? प्रोक्यूटिकल, एंडोक्यूटिकल, एक्सोक्यूटिकल या ये सभी? कौन सा वाला कलरलेस है? हाँ, हार्मफुल और बेनिफिशियल दोनों होते हैं, जल्दी बता दो, मुझे बार बार ना रिफ्रेश करना पड़ रहा है। चलिए, okay okay, money mixing point, Priyanka A लिख रही हैं, प्रियंका यार, मधुरिमा भी ए लिख रही हैं। तुम्हें कितना रिवीजन करा लो, तुमने गलत ही करना है हमेशा, है ना, तुमने गलत ही करना है। The right answer is B, endocuticle. A क्यों लिख रहे हो? मनीषा कुमारी ने भी ए लिखा है, है ना, ए क्यों लिख रहे हो तुम? मैंने क्या बोला था, एंडो का मतलब होता है अंदर, तो जो अंदर वाली क्यूटिकल है, जो अंदर वाली स्किन है एंडोक्यूटिकल, वो कलरलेस होती है, वो वाइट वाइट सी होती है। जो एक्सो होती है वो डार्क होती है। तो बी आंसर सही हो जाएगा, है ना, सबने ए लिखा है, है ना। मधुरिमा बेटा रिवाइज करो, ये जो मैं क्वेश्चन करा रही हूँ उनको कॉपी पे लिखो एज अ फैक्ट, ठीक है, कि एंडोक्यूटिकल इज कलरलेस। जो ट्रिक्स बताती हूँ उसको पेंसिल से लिखो। बार बार गलती हो रही है, बार बार, मैंने ये इतनी बार करा दिया और कितना सभी, है ना। मधुरिमा रेगुलर स्टूडेंट है, आ, मनीषा रेगुलर स्टूडेंट है, प्रियंका भी रेगुलर स्टूडेंट, प्रियंका चौधरी यार, है ना। तो रिवीजन करते रहो, मैं हूं आपके लिए रिवीजन कराने के लिए। चलो, which of the following is not a cultural method of pest control, निम्नलिखित में से कौन सा कीट नियंत्रण की सांस्कृतिक विधि नहीं है? नहीं है कल्चरल मेथड। प्लोइंग यानी जुताई, लाइट ट्रैप्स यानी प्रकाश जाल, टिलेज या प्रूनिंग, कौन सा नहीं है? तो यहाँ पे विंद्रेश और धनंजय, मनीषा, हम्म बताइए।
ओके, इस बार प्रियंका का सही है, अन्नू का सही है, मधुरिमा का भी सही है। चलो वेरी गुड, सही आंसर है आपका लाइट ट्रैप्स, ठीक है, B is the right answer, light trap. तो जो भी ट्रैप होते हैं, चाहे स्टिकी ट्रैप है या लाइट ट्रैप्स हैं या फिरोमोन ट्रैप्स हैं, ये जो जाल होते हैं, ट्रैप्स होते हैं, ये मैकेनिकल मेथड होता है, फिजिक कल्चरल नहीं होता है, ठीक है। पर इसकी जगह अगर ट्रैप क्रॉप होता, जाल फसलें, तो वो जो फसलें हैं वो आपकी सांस्कृतिक में आती हैं, यानी कल्चरल मेथड में आती हैं, ठीक है। चलिए अगला, Malathion is an dash type of insecticide. जो मेलाथियन है वो किस प्रकार का कीटनाशक है? तो जो भी पेड बैच के बच्चे हैं, चाहे वो आपके AFO के हैं, चाहे वो BAO के हैं, सबको मैंने इंसेक्ट का पूरा पूरा क्लासिफिकेशन करवाया है, ठीक है। मुझे जल्दी से बता दो कि मेलाथियन किस टाइप का इंसेक्ट है। क्या वो ऑर्गेनोफॉस्फेट है, क्या वो क्लोरीनेटेड है यानी क्लोरीन युक्त है, क्या वो सिंथेटिक पायरेथ्रॉइड है, या वो एक कार्बामेट है? बताइए मेलाथियन क्या है? तो malathion, very good Madhurima, very good Shubhankit, Shubham, okay सबका सही है। ऑर्गेनोफॉस्फेट होता है, इसके अंदर फॉस्फेट होता है, तो A is the right answer. अगला सवाल, केंद्रीय पादप संरक्षण प्रशिक्षण संस्थान का मुख्यालय कहां पर है? The headquarter of Central Plant Protection Training Institute is located at Ahmedabad, Hyderabad, Coimbatore या मैसूर? कहां पर है बताइए। हम्म, कहां पर है? हम्म, ओके, एक आंसर आया हमारे पास बी, मधुरिमा का, वेरी गुड। यहाँ पे मधुरिमा और प्रियंका का ही सही है सिर्फ, और एक और है अरुणप्रीत कौर, उनका भी सही है। तो कहाँ पर है ये? हैदराबाद में है। हाँ, शुभांकित का भी सही है। शुभांकित एक ऐसे रेगुलर स्टूडेंट है, मुझे लगता है कि वो बहुत अच्छे से रिवीजन भी करते हैं, उनके सारे आंसर कभी भी दूसरी बारी में उनके आंसर गलत नहीं होते हैं, है ना। तो आप किसी क्लास को पढ़ रहे हो, उस क्लास के ख़त्म होने के बाद जब भी आपको टाइम लगता है, उसके जो वन लाइनर है वो या तो साथ साथ में, साथ साथ में थोड़ा इतना मुश्किल है, ठीक है, या तो लिखते जाओ उसको, है ना, साथ साथ में लिख लो थोड़ा बहुत जितना समझ में आ रहा है, है ना। यहाँ पे लिख लो protection and training institute Hyderabad, फिर उसको रिवीजन करो, फिर जब मैं दूसरी बार लेकर आती हूँ ना तब तुम्हारा कभी गलत नहीं होगा। चलिए अगला, Which one of the following function of mouth parts of insect make them effective vectors of plant viruses? जो कीट होते हैं उनके कौन से मुख के हिस्से ऐसे होते हैं जिनका काम पौधों के वायरस को इधर से उधर वेक्टर की तरह पहुंचाना है? तो बाइटिंग एंड च्यूइंग यानी काटने और चबाने वाले प्रकार, रास्पिंग एंड सकिंग यानी जो आपके चीरने वाले, रास्पिंग मतलब चीरना और चूसने वाले प्रकार, या पियर्सिंग एंड सकिंग यानी आपका जो चुभाने वाले है ना, या छेदने वाले जो छेद डालते हैं, या चूसने वाले, या इनमें से कोई भी नहीं। हाँ विंद्रेश आपका भी सही है।
नहीं, मैं सॉन्ग गाती हूँ, ऐ गुनगुनाती हूँ, गाती नहीं हूँ, गा भी लेती हूँ मैं, मतलब अच्छी आवाज़ निकल जाती है मेरे मुंह से। बाकी मैं सिंगर नहीं हूँ, ऐसे ऐसे वो नहीं होता जो खुद को बाथरूम सिंगर समझते हैं, मतलब बाथरूम में काफ़ी अच्छी आवाज़ आती है ऐसे आ वो, वो वाली। चलो वेरी गुड, मधुरिमा ने इंसेक्ट के नाम भी लिख दिए। चलो तो पियर्सिंग एंड सकिंग होता क्या है, आपने वो एच आई वी वायरस सुना है, एच आई वी वाला, एड्स वाला, तो उसमें क्या होता है, अगर आप किसी की यूज्ड सुई सुई यूज कर लो, है ना, तो इनके पास पियर्सिंग और सकिंग के पास भी चुभाने वाली सुई होती है, स्टाइलेट, उसको चुभाते हैं, फिर अगले पौधे में जाते हैं, फिर उसको चुभाते हैं, जिससे क्या होता है, जो सैप का ट्रांसमिशन होता है तो वायरस भी उसके साथ इधर उधर चला जाता है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। एनपीवी का उपयोग ज्यादातर किसके नियंत्रण के लिए किया जाता है? NPV is mostly use to control, तो क्या लेपिडोप्टेरान लार्वा, कोलियोप्टेरन लार्वा, हेमिप्टेरन लार्वा या इन सभी के लिए ही इस्तेमाल होता है? बताओ किसके लिए इस्तेमाल होता है? हम्म वेरी गुड, तो the right answer is lepidopteran larva. और अगर लेपिडोप्टेरा में भी आपसे ऑप्शन पूछे गए तो ये दो के लिए सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है। पहला है हेलिकोवर्पा, हेलिकोवर्पा यानी जो फल छेदक होता है, और दूसरा है स्पोडोप्टेरा ल्यूट्यूरा, स्पोडोप्टेरा ल्यूट्यूरा। इन दोनों के लिए ये सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है और दोनों लेपिडोप्टेरा ऑर्डर के होते हैं। ठीक है, अच्छा हाँ, welcome Vipin, welcome to the session. ठीक है, चलो अगला, निम्नलिखित में से कौन सा एंटोमोपैथोजेनिक कवक है? तो इसमें आपको दो शब्द दिख रहे हैं, एंटोमो और पैथोजेनिक। एंटोमो का मतलब होता है कीट और पैथोजेनिक का मतलब होता है फंगस, मतलब पैथोजेंस। ठीक है, फंगस, बैक्टीरिया, वायरस। तो कहा गया है कि इसमें से कौन सा कवक यानी कौन सी फंगस ऐसी है, कौन सी फंगस ऐसी है जो आपके कीटों को मारने के काम आती है। ऑप्शंस हैं, मैम जी आप घर जाने के बाद जल्दी वापस आइएगा, हम वेट करेंगे आपका। ज़रूर ज़रूर। इसके साथ ही मैं आपके लिए थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट्स की शायद रिकॉर्डिंग करूं अभी, ठीक है, आज और कल में और परसों में, ठीक है। ट्वेंटी नाइन को ही जाऊंगी, तुम्हारे लिए मैं रिकॉर्डिंग्स छोड़ के जाऊंगी, तो वो देख लेना छः बजे के लिए, ठीक है, छः बजे के लिए देख, चेक करते रहना, मेरी क्लास तो नहीं लगी है, ओके। फिर मैं भी आऊँगी लाइव चैट में, तो तुम आ जाना सारे।
Okay, Beauveria bassiana, Metarhizium anisopliae, Trichoderma harzianum या बोथ ए एंड बी। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, D, both A and B, C नहीं होता है। चलिए आगे, Scientific name of maize stem borer, maize stem borer जो मक्के का तना छेदक होता है उसका वैज्ञानिक नाम क्या है? तो क्या उसका नाम नीला पर्वता ल्यूजन्स है? बिल्कुल नहीं, वो तो ब्राउन प्लांट हॉपर का नाम है। उसके बाद चिलो पार्टेलस है या स्कर्पोफेगा इंसर्टुलस है या ऑर्सियोला ऑरिजे है? बताइए। शादी है मेरी छह मार्च को, मेरे यार, मेरे यार की नहीं, मेरी शादी है। चलो बिल्कुल B is the right answer. मैंने तुम्हें याद भी करवाया था कि जब तुम नेटफ्लिक्स और चिल करते हो, मतलब चिल कर रहे होते हो तो तुम पॉपकॉर्न्स खाते हो, और वो जो पॉपकॉर्न्स होते हैं वो किससे बनते हैं? मक्का से बनते हैं, मेज से। तो चिल से याद रखना, चिलो पार्टेलस किसका बोरर है? ये मेज का स्टेम बोरर है। स्कर्पोफेगा इंसर्टुलस, येलो कलर का स्कार्फ है ना, येलो स्टेम बोरर का नाम है स्कर्पोफेगा इंसर्टुलस। और ये जो ऑर्सियोला ऑरिजे है ये है राइस का, राइस का गॉलमिज फ्लाई, ठीक है, राइस का गॉलमिज फ्लाई। अगला सवाल, vector of rice tungro virus, जो चावल में टंगरो वायरस होता है उसका वेक्टर कौन सा है? चिलोपार्टेलस, पेक्टिनोफोरा गॉसिपियाला, डायक्रेसिया ऑब्लिका या नेफोटैटिक्स वायरसेंस। तो चिलोपार्टेलस तो नहीं हो सकता वेक्टर, क्योंकि ये तो बोरर है, maize stem borer. Pectinophora gossypiella तो पिंक वॉल वॉर्म है जो कपास में होता है, ये भी वेक्टर नहीं हो सकता। डायक्रेसिया ऑब्लिका या नेफोटैटिक्स वायरसेंस, बताइए। हम्म, सबका यहाँ पे अनु, अर्चना, पूजा, प्रियंका, अंकिता, अरुणप्रीत कौर और मधुरिमा, लड़कियां ही लड़कियां, मनीषा वेरी गुड, दीपक का गलत हो गया, ओके, शुभम, प्रत्यूष, चलो मैक्सिमम का सही है भाई यहाँ पर, है ना। अति उत्तम तरीका याद रखने का, हाँ अति उत्तम तरीके बताती हूँ मैं मेरी बाकी क्लासेस। अच्छा जब तक मैं नहीं हूँ और जिसने अभी अभी ज्वाइन किया है, मेरा पूरा प्लेलिस्ट है, ऐसे लिखना उड़ान बाय प्रतिभा मैम, तो आपको एक प्लेलिस्ट दिखेगा जिसमें 200 से ज़्यादा वीडियोज़ है, तो आप उसको आराम से देख सकते हो। उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे आपको genetics, Plant Breeding और एंटोमोलॉजी के, कीट विज्ञान और अनुवांशिकी के। ओके, अगला, most suitable fumigant for quarantine purpose is, संगरोध उद्देश्य के लिए सबसे उपयुक्त फ्यूमिगेंट कौन सा है? ऑप्शन है ईएमएस, मैलाथियन, इथाइल ब्रोमाइड या थायोयूरिया। कौन सा है फ्यूमिगेंट? अच्छा फ्यूमिगेंट होता क्या है? फ्यूम्स होती हैं, फ्यूम्स, जैसे कि फ्यूम्स में कैसे बताऊं मैं आपको, जैसे धुआं होता है ना, धुआं, फिर वो इधर उधर धुआं होता है तो फिर वो आपके अंदर जाता है, या कोई गैस होती है, कोई गैस लीक हो रही होती है, या कोई ऐसी चीज़ जो सांस के थ्रू अंदर जाए, मतलब आप सांस ले रहे हो तो वो नाक से अंदर फेफड़ों में जाके ऐसे अंदर चली जाए। ओके, तो ये जो फ्यूमिगेंट्स होते हैं ये भी इंसेक्टिसाइड का, कीटनाशकों का ही एक प्रकार होता है, एक टाइप होता है, जो इंसेक्ट को कैसे मारता है, सुंघा के मारता है, गैशियस वे में, गैस के जैसा। ठीक है, तो इसमें से एक इथाइल ब्रोमाइड है जो यूज किया जाता है जब कोई बाहर से नई चीज आती है, उसको फ्यूमिगेंट से वो किया जाता है ताकि कोई हो भी अगर अंदर पेस्ट तो वो मर जाए। समझ में आ गया? अगला सवाल, Ecdysone is secreted by, ecdysone जो है वो किसके द्वारा स्रावित होता है? तो ecdysone is a moulting hormone. जब मोल्टिंग होती है ना, जब कीट अपनी पुरानी जो चमड़ी होती है, स्किन जो क्यूटिकल होती है, उसको निकाल के बाहर फेंक देते हैं और नई चमड़ी धारण करते हैं, ठीक है, तो वो जो पुरानी वो फेंक देते हैं उस प्रोसेस को कहते हैं मोल्टिंग। ठीक है, the removal of the old cuticle is known as moulting. अब उस टाइम पर एक हार्मोन होता है एक्डाइसोन, वो कौन से ग्लैंड से सिक्रीट होता है? हाँ, ये ज्यादा सही था। <laughs> दीपक यादव, मैं आई कैन फील यू, मेरी मैम की शादी है। हाँ, तुम ये गाना गा के मुझे भेज सकते हो। <laughs> तो मैं, हाँ यार तुम क्या करो, तुम सारे एक शॉर्ट शॉर्ट वीडियो बनाओ, मेरी मैम की शादी है, और उसको मेल कर दो अड्डा वाली उस पे, अड्डा वाली पे नहीं, मतलब एग्रीकल्चर अड्डा वाली पे, ठीक है। तो फिर हम उसका वो बनाएंगे, उसका वो कोलाज बना, मतलब उसका वो करेंगे, क्या बोलते हैं उसको, मर्ज करेंगे तुम्हारी सारी वीडियोस, और फिर मैं शादी पे चलवा दूंगी अपनी, कितना मजा आएगा। हाँ तुम ऐसा करोगे क्या? तुम करो ऐसा, फिर मैं बोलूंगी देखो ये मेरे बच्चे हैं, वॉइस नोट भेज दो तुम, मेरी मैम की शादी है, उसके बाद मैं चलाऊंगी, सबको बताऊंगी देखा मेरे बच्चे, मेरे बच्चे मतलब मेरे स्टूडेंट्स, ठीक है। चलो अच्छा मैं चुप हो जाती हूँ यार, तुम मुझे ना मेरे अंदर की वो मत निकाला करो, चुलबुलापन। <laughs> मुझे बड़ा टेंशन हो जाता है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि कोई बीच में ऐसे नेगेटिव तत्व बैठा हो जो मुझे बोले ये मैडम पढ़ा रही है, ये मैडम ओवर एक्टिंग कर रही है, ये कर रही है, बाहर में गई तुम सारे जो ऐसा बोलते हैं, ठीक है, मैं ऐसी हूँ ऐसी रहूंगी। चलो <laughs> चलिए, तो प्रोथोरेसिक ग्रंथि यानी प्रोथोरेसिक ग्लैंड से ये सिक्रीट होता है। ओके जी, चलिए अगला सवाल। यहाँ कहाँ गए, कौन है? नीलकमल, सीयूटी के ही हैं, हाँ सारे सभी एग्जाम्स के लिए हैं ये क्वेश्चंस। हाँ जी, आहाना बड़े दिनों बाद दिखी मुझे, Ahana Maurya. Aphelinus mali is a parasitoid which is used for controlling, किसको कंट्रोल, uh, किसको नियंत्रण करने के लिए यूज में आता है? Fruit fly, cottony cochineal scale, apple woolly, apple woolly aphids या शुगर केन पायरिला। बताओ बताओ जल्दी से, इससे जल्दी अब टू एक्स पे देख लेना, इससे जल्दी नहीं पढ़ा सकती मैं। हम्म, Very good. सो यहाँ पर सही आंसर है आपका एप्पल वुली एफिस, प्रियंका का सही है। The infestation of which insect start from the field, किन कीटों का संक्रमण संक्रमण जो है वो खेत से ही शुरू हो जाता है, यानी वो फील्ड कंडीशन में भी डैमेज कॉज करते हैं और स्टोरेज में भी करते हैं। तो आपके ऑप्शंस है potato tuber moth, pulse beetle, Angoumois grain moth या ऑल ऑफ दीज। बताइए। हम्म, बताओ बताओ। क्या तुम्हें मैं बताऊं? ओके, बिल्कुल D is the right answer, very good. अगला सवाल, protein hydrolysate is used as an attractant from the for the control of. जो प्रोटीन हाइड्रोलाइजेट है उसका उपयोग किसके नियंत्रण के लिए एक आकर्षण के रूप में किया जाता है? Aphids, white fly, fruit fly या थ्रिप्स? किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है, जल्दी से बता दो। हम्म, ओके, तो यहाँ पर आंसर किसी का आया, नील कमल का आया, लेकिन गलत आया, डी नहीं है, it is fruit fly. Madhurima, aphid भी नहीं है, इट इज फ्रूट फ्लाई। अंकिता नहीं, किसका आंसर सही है? हे भगवान, अभी तक किसी का भी आंसर सही नहीं आया। ठीक है, या तो मैं ही पीछे तो नहीं चल रही हूँ तुम्हारे आंसर्स देखने में, ऐसे कैसे सब गलत कर सकते हैं? <laughs> आप इतना अच्छा क्यों पढ़ाती हैं? क्योंकि दिस इज माई पैशन, मुझे पढ़ाना अच्छा लगता है। चलो, तो फ्रूट फ्लाई के लिए यूज करते हैं। अगर आपको फ्रूट फ्लाई को अट्रैक्ट करना हो तो प्रोटीन हाइड्रोलाइजेट का इस्तेमाल करते हैं। तो क्या आंसर हो जाएगा? सी आंसर हो जाएगा, सब के सब गलत है ना। या तो तुम्हारा आंसर मुझे बाद में दिख रहा है, पता नहीं यार क्या क्या है। चलो देखते हैं अगला। Okay, the pest which attacks all the parts of the plant, पौधों के सभी भागों पर हमला करने वाला या उसको खा लेने वाला कीट कौन सा है? एफिड, बोरर्स, माइट या टर्माइट? तो एफिड्स तो ज्यादातर स्टेम या पत्तों में से सैप को चूसते हैं, है ना। बोरर्स ज्यादातर या तो अंदर फ्रूट्स के अंदर घुस जाते हैं या स्टेम के अंदर घुस जाते हैं। लेकिन termite, yes very good, termite एक जल्दी जल्दी में गलत हो गया, अच्छा जी चलिए, टर्माइट एक ऐसा पेस्ट है जिसके सभी प्लांट पार्ट वो खा सकती है। वो लकड़ी भी खा सकती है, पत्ते खिला दो उसको, जड़ें खिला दो, रूट्स खिला दो, कुछ भी खा लेगी। सो सारे प्लांट पार्ट्स को खा लेती है ये दीमक, ठीक है, तुम्हें भी खा लेगी। ओके चलिए, Next is setaceous type of antennae are present in. Setaceous प्रकार के जो एंटीनाज होते हैं, वो जो मूछे टाइप लगी होती है ना आगे, सेंसरी ऑर्गन्स ऑफ इंसेक्ट, तो सिटेशियस टाइप ऑफ एंटीने किसमें होते हैं? आपको मैंने बताया था कि सीता मैया की कहानी आपको कहाँ देखनी है, तो यहाँ देखिए फिली, अम, बाप रे, अच्छा मुझे ऐसे आंसर बता दो, ये गलत है ऑप्शंस, ऐसे ही ऑप्शंस ऐसे ही बता दो। मैम इतना जल्दी एग्जाम आ गया, अब तो डर लग रहा है। किसका एग्जाम आ गया? बीएओ का। बिल्कुल एलसीडी यानी लीफ हॉपर, कॉकरोच और ड्रैगन फ्लाई। आपको सीता मैया की कहानी किस पे देखनी थी? एलसीडी पर। तो एलसीडी मतलब लीफ हॉपर, कॉकरोच और ड्रैगन फ्लाई, ये तीनों जो हैं इसके जो वो होते हैं एंटीना टाइप, वो सिटेशियस होते हैं। ठीक है, सिटेशियस का मतलब है कि पहले सबसे बड़ा सेगमेंट होगा, फिर छोटा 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 होता जाएगा। ठीक है, सबसे बेसल सेगमेंट होता है स्केप, फिर पेडिसिल, उसके बाद वो जो फ्लैजिलोमेयर्स होते हैं जो फ्लैजिलम बनाते हैं, तो इस तरीके से होता है। <coughs> ठीक है, अगला सवाल, stylets are present in which order. जो स्टाइलेट होती है सुई जैसा स्ट्रक्चर, वो कौन से गण में पाया जाता है, कौन से ऑर्डर में पाया जाता है? लेपिडोप्टेरा, कॉलियोप्टेरा, ऑर्थोप्टेरा या हेमिप्टेरा? हेमिप्टेरा, मैं तो मैंने बचपन से हेमिप्टेरा ही बोलती हूँ, तो मुझसे पटेरा नहीं निकलता है, तुम समझ लो मैं क्या बोल रही हूँ। ठीक है, चलिए बताइए। हम्म, वेरी गुड। तो सबसे पहले अनु का आया। अ, रजनीश, एंटोमोलॉजी का कोई जेआरएफ का बैच नहीं है, बट अगर आपको एंटोमोलॉजी पढ़ना है तो आप जो मैंने एंटोमोलॉजी पढ़ाया है, ये सब कुछ लर्न करवाया है, वो वाला बैच मैं आपको सजेस्ट कर सकती हूँ, दैट इज़ उड़ान का बैच। ठीक है, वहाँ पर आपको एंटोमोलॉजी मिलेगा जिसमें मैंने ये सब कुछ याद करवाया है कि कैसे आप याद करोगे type of antennae, type of wings, तो वो आपका सब कुछ क्लियर हो जाएगा। ओके, तो मैं आपको लास्ट में सजेस्ट कर दूंगी। यहाँ पर सही आंसर है हेमिप्टेरा। ठीक है, हेमिप्टेरा। हम्म, अगला सवाल, what is the origin of foregut? Foregut का ओरिजिन क्या होता है? तो ये जो आपके इंसेक्ट के पार्ट होते हैं, या तो इनका ओरिजिन एंडोडर्मल होता है, एंडो मतलब अंदर से, और या तो एक्टोडर्मल होता है यानी बाहर से। तो फोरगट का ओरिजिन क्या है? क्या वो एक्टोडर्मल है बाहर से, या एंडोडर्मल है, या मीजोडर्मल है बीच से, या all of this? Good evening Sahil, बहुत लेट आए आप। हाँ, अब तो मैं जाने भी वाली हूँ। चलो बताओ। तो बिल्कुल सही आंसर किसने किया है? अनु ने, रजनीश ने, अर्चना ने आ, सही आंसर किया है। हॉर्टिकल्चर जेआरएफ का कोर्स लेना है। ओके, हॉर्टिकल्चर का आपको एक साल की वैलिडिटी के साथ मिलेगा, मैं आपको दिखा दूंगी, ठीक है। इस वक्त 80% ऑफ पे मिलेगा। तो एक्टोडर्मल है। अब मैं आपको याद कराती हूँ, रुको। फोरगट कहाँ पर होता है? फोरगट ना माउथ के बाद से फोरगट शुरू हो जाता है, ठीक है। माउथ के बाद जो भी आपका फेरिंग्स आता है, ईसोफेगस आता है, क्रॉप आता है, गिजर्ड आता है, ये सब फोरगट में आता है। तो जो फोरगट है उसके पास माउथ है, mouth is a open thing, opening है, ठीक है। तो वो क्या होगा, बाहर, एक्टोडर्मल, ठीक है। उसके बाद जो आपका हाइंड गट है पीछे वाला, वहां पे एनस आएगा। एनस भी एक ओपनिंग होती है बाहर की तरफ, ठीक है, तो वो भी एक्टोडर्मल आएगा। लेकिन जो आपका बीच में मिडगट है, जिसके पास जो बीच में फंसा हुआ है, अंदर फंसा हुआ है, ठीक है, उसे कहेंगे एंडोडर्मल, ठीक है। ट्रैकिया, ट्रैकिया के पास भी ओपनिंग्स होती हैं, स्पाइरेकल्स, तो ट्रैकिया भी होते हैं आपके एक्टोडर्मल, ठीक है। तो ये सब बातें आपको ध्यान में रखनी है, ओके जी। Okay, mouth parts present in thrips are, जो थ्रिप होते हैं उनमें कौन से मुखांग पाए जाते हैं? ऑप्शंस है piercing and sucking, biting and chewing, chewing and lapping, rasping and sucking. चबा चबाने और चूसने वाले, ठीक है, काटने व चबाने वाले, चबाने और चाटने वाले, या आपके दिस रास्पिंग एंड सकिंग, चीरने और चूसने वाले। बताइए, शाबाश, बताओ। हम्म, very good, rasping and sucking. जो थ्रिप्स होते हैं उनके पास कोई भी स्टाइलेट सुई जैसा स्ट्रक्चर नहीं होता है, उनके पास जो है वो एक एक मैंडिबल होता है, उनका राइट मैंडिबल भी गायब होता है, एक मैंडिबल होता है उनके पास, जिससे वो चीर फाड़ कर देते हैं बिल्कुल, ठीक है। चलिए, आ, आ, ये तो हो गया आपका, ये तो गलत है, इसको छोड़ो, ये भी आपका हो चुका है। I think that's it, अभी हम यहीं पे ख़त्म करते हैं क्लास को। आ, तो उसके बाद अब आप देख लीजिए, मैं आपको फिर से बता रही हूँ भाई, और क्या बता रही हूँ आपको, बड़े सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिया आज आपने। मैं बता रही हूँ कि इस बार है लीप ईयर, ठीक है, लीप ईयर स्पेशल में आपको ऑफर मिल रहा है 80% ऑफ का और Agriculture MahaPack पे डबल वैलिडिटी का। अगर आपको सारे के सारे कोर्सेज चाहिए, AFO के सारे batches, NABARD, IFFCO, Kribhco, UP CTET, MSc entrance, whatever whatever whatever, ठीक है, जो भी वैकेंसीज होती है, अगर उन सबके बैचेस आपको चाहिए तो वो आपको Agriculture MahaPack में मिलेंगे, ठीक है। अगर आपको कोई एक बैच चाहिए उस पर भी आपको 80% डिस्काउंट मिलेगा, बट उसका वैलिडिटी एक साल का रहेगा। अगर महापैक लेते हो तो ऑटोमेटिकली आपको सारे के सारे बैचेस जो हैं वो दो साल के लिए मिलेंगे। बस इस Agriculture MahaPack में जेआरएफ, नेट और सीयूटी अवेलेबल नहीं है, क्योंकि वो थोड़े रिसर्च वाले आ जाते हैं। तो कैसे आप एनरोल कर सकते हो हमारे बैचेस में, हमारे पेड बैचेस में, जहां पर कोई ऐड नहीं होगी, ठीक है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगी, डेली आपको थ्योरी पूरी पूरी पढ़ाई जाएगी, उसको रिवाइज कराया जाएगा, उसके नोट्स दिए जाएंगे, लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड क्लासेस, सब कुछ आपको मिलेगा। कहाँ पर? adda247.com पर।
जैसे ही आप adda247.com पर जाते हैं, आपको ऑल कोर्सेज पे जाना है, गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स में एग्रीकल्चर कैटेगरी को सेलेक्ट करना है। क्लिक किया एग्रीकल्चर पे, उसके बाद ये है IBPS SO AFO का बैच, ये है बिहार BHO का बैच, है ना, ये है FSSAI, ADO, BAO, DSSSB, state agriculture exam, NABARD. ये जितने भी आपको बैचेस दिख रहे हैं ना यहाँ पे, यूपी कैटेट, TA, एग्रीकल्चर की बुक, FCI, IFFCO, कोई भी आपको दिख रहा है वो सारे आपको Agriculture MahaPack में मिलेंगे दो साल के लिए। इस पे क्लिक करो, यहाँ से बाय नाउ करो। अगर आपको डबल वैलिडिटी चाहिए तो कोड इस्तेमाल करना है Y781A, 80% डिस्काउंट भी मिलेगा और डबल वैलिडिटी भी मिलेगी। So it is one time investment कि आपको अपने आगे वाले दो साल तक कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे ये बैच भी दे दो। उसके बाद अगर आप एक बैच लोगे ना तीन चार हज़ार का, तो उसके बाद आप बोलोगे कि मैम मुझे वो वाला भी दे दो क्योंकि अब मैं NABARD की भी तैयारी कर रहा हूँ, मैंने AFO का बैच लिया है, फिर प्रॉब्लम हो जाएगा। ठीक है, इसलिए क्या करो, अभी के अभी छः हज़ार रुपये इन्वेस्ट करो और उस छः हज़ार रुपये में आपको AFO, NABARD, IFFCO, Kribhco, MSc entrance सब मिलने वाला है, फाउंडेशन बैचेस मिलने वाले हैं, सब मिलेगा MahaPack में दो साल के लिए। ठीक है, दिस इज द कोड जो हर एक बैच में अप्लाई होगा। अब मैं JRF हॉर्टिकल्चर बता देती हूँ कि जिसको JRF का बैच चाहिए वो सेम प्रोसीजर के साथ कैसे इसको ले सकते हैं। सो अगेन ऑल कोर्सेज में एग्रीकल्चर सेलेक्ट करना है। uh, ये है आपका ICAR JRF, ठीक है, ये JRF आपका एग्रोनॉमी, हॉर्टिकल्चर और प्लांट साइंसेज में अवेलेबल है। दिस इज हॉर्टिकल्चर का बैच जो मेरा और आकाश सर का है। इसमें आकाश सर आपको फ्रूट्स, आपका ये फ्लोरिकल्चर, प्लांटेशन, स्पाइसेस, जो भी जर्नल, पोस्ट हार्वेस्ट वो सब पढ़ाएंगे और मैं आपको पढ़ाऊंगी इसमें वेजिटेबल साइंस, ओलेरीकल्चर। ठीक है, I am a PhD in olericulture, I am a vegetable breeder. ठीक है, तो यहाँ से आपको बाय नाउ करना है, कोड इस्तेमाल करना है Y781A। ठीक है, सेम आपको 80% डिस्काउंट में ये मिल जाएगा। ठीक है, so that's it, bye bye, take care. घर जाने से पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाऊंगी मैं, मधुरिमा आ जाऊंगी मैं, ठीक है, जल्दी ही आ जाऊंगी। बाकी CUT की क्लासेस मेरी, अरे कल मेरी CUT की क्लास है, सुनो, कल 11:30 पे सुबह मेरी CUT की क्लास है, तो मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको रिवाइज करवा दूंगी, तो उसमें ज्वाइन कर लेना मुझे। ठीक है, तो कल मिलते हैं साढ़े ग्यारह बजे। बाकी जिसको पेड बैचेस में मिलना है, जिसकी रिवीजन क्लासेस आपको मिल जाएंगी, तो आप बैचेस में एनरोल कर सकते हो। ओके ओके, हिराम कह रहे हैं कि सिर्फ एक रॉन्ग हुआ है मेरा, बाकी सब करेक्ट हुए हैं। वेरी गुड, वेरी गुड। अपनी इवैल्यूएशन खुद करो, क्योंकि मैं सबकी आंसर याद नहीं रख पाती हूँ, बट आपको पता है कि आपने कितने गलत किए, कितने सही किए। डेली आओ, डेली प्रैक्टिस करो। अगर लाइव नहीं देख पा रहे हो, रिकॉर्डिंग देखो, मुझे कमेंट में बता दो देख लिया है, ताकि मैं भी कमेंट्स देखती हूँ तो फिर मुझे पता चल जाएगा हाँ जी आपने देख लिया है। ओके जी, चलो bye bye, take care, all the best.
भूल ना जाना, <laughs> मुझे भूलना मत, चलो ठीक है, भूलना नहीं है मुझे, ठीक है। अभी कल तो आऊँगी मैं, लेकिन तुम मुझे भूले और मैं तुम्हें ये याद कराया कि मैं तुम्हें शॉर्ट वीडियोस डाल के दूंगी, अगर तुमने उसमें कमेंट नहीं किया तो मैं बंद कर दूंगी देना, ठीक है। चलो बाय बाय।